झारखंड विधानसभा में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच घमासान। अनुबंध कर्मियों और चुनावी वादा खिलाफी जैसे मुद्दों को लेकर विपक्ष आंदोलनरत। भाजपा विधायकों ने अपनाया विरोध का अनूठा तरीका। भाजपा विधायकों ने कार्रवाई खत्म होने के बाद भी कल सदन के अंदर धरना प्रदर्शन जारी रखा। बिजली गुल कर देने के बावजूद भी भाजपा विधायक टस से मस नहीं हुए। विरोध का यह सिलसिला आज भी सदन के अंदर और बाहर जारी। विपक्ष की आवाज़ को दबाने का आरोप लगा रही है भाजपा।
झारखंड की सर्वोच्च पंचायत विधानसभा में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच घमासान ने नया रूप अख्तियार कर लिया है। विपक्षी सदस्यों ने अपनी मांगों के समर्थन में विधानसभा में अनूठे तरीके से विरोध प्रदर्शन करते हुए कल देर रात यहां डटे रहे। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र विधानसभा चुनाव से पहले रण क्षेत्र में तब्दील होता नजर आ रहा है। अनुबंध कर्मियों और चुनावी वादा खिलाफी जैसे मुद्दों को लेकर विपक्ष आंदोलनरत है। भाजपा विधायकों ने विरोध में कार्रवाई खत्म होने के बाद भी सदन के अंदर धरना प्रदर्शन जारी रखा। बिजली गुल कर देने के बावजूद भी वो टस से मस नहीं हुए। आखिरकार उन्हें मार्शल आउट कर बाहर निकाला गया। विरोध का यह सिलसिला आज भी सदन के अंदर और बाहर जारी रहा। नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने कहा कि सरकार लोकतंत्र का गला घोट रही है और विपक्ष की आवाज को दबाने की कोशिश में लगी है।
विधानसभा अध्यक्ष ने कोई संपर्क नहीं किया है। मुख्यमंत्री जी आए थे, आए और आकर के हम लोगों से बात की और चले गए। हम लोगों ने साफ कहा, हम लोगों ने साफ कहा कि आपको सदन के अंदर जवाब देना है।
इधर भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुलनाथ शाहदेव ने इस मामले में सरकार के रुख पर तीखा प्रहार किया है और इस पूरे प्रकरण को लोकतंत्र के इतिहास का काला अध्याय बताया। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता ने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार ने विधानसभा पर कब्जा कर इसे सरकारी विधानसभा बना दिया है।
स्पीकर जो एक संवैधानिक पद होता है, ऐसा लगता है कि स्पीकर स्पीकर ना होकर सरकार के टूल किट बन गए हैं। नेता प्रतिपक्ष जो हैं वो सदन के भीतर धरने पे हैं और अफसोस नेता सदन सदन के बाहर जाकर बिजली पानी कटवा देते हैं।
सदन के बाहर और भीतर इस विषय पर घमासान मचा है। आज विधानसभा अध्यक्ष ने सख्ती दिखाते हुए भाजपा के 18 विधायकों को कल दोपहर दो बजे तक सदन से निलंबित कर दिया।
सभा के निम्नांकित सदस्यों को दिनांक दो आठ दो हजार चौबीस के अपराह्न दो बजे तक सभा की कार्रवाई से निलंबित किया जाता है।
निलंबन के बाद भाजपा विधायक और आक्रामक हो गए। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि राज्य में अघोषित इमरजेंसी है और स्पीकर ने मर्यादा का हनन किया है और यह सरकार की बौखलाहट प्रदर्शित करती है।
ये सरकार की बौखलाहट दिखाती है कि ये पूरी तरह से फेल हो चुकी है।
इनके पास कोई जवाब नहीं है, इसलिए जनता की आवाज को दबाने के लिए इन्होंने हमें पेन डाउन करके सस्पेंड किया है।
इनको पता है कि हमारी असलियत राज्य की जनता के सामने आ जाएगी। ये नौजवान हमको खदेड़ने का काम करेंगे, इसलिए पिछले दरवाजा से लोकतंत्र की हत्या करके इन्होंने हमारी आवाज को दबाने का काम किया है।
ये जो जवाब से भागने के लिए अध्यक्ष जी ने तानाशाही रवैया अपनाया है, मैं इस कुकृत का और पूरा प्रदेश के युवा के तरफ से निंदा करता हूँ।
सत्ता पक्ष ने भाजपा के रुख पर पलटवार किया है। कांग्रेस विधायक सहमंत्री दीपिका पांडे सिंह ने कहा कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में इस तरह के विरोध को सही नहीं ठहराया जा सकता।
उनकी मांग ये है कि विधानसभा में जो कार्रवाई है वो उनके अकॉर्डिंग चले, बजाय कि स्पीकर महोदय के। ये तो मांग नहीं, बदतमीजी है। और जो इस तरह का काला अध्याय लोकतंत्र का हम लोगों ने इस बार इस पाँचवें विधानसभा में देख लिया।
छह दिवसीय इस मानसून सत्र में ज्यादातर वक्त हंगामे की भेंट चढ़ गया है। झारखंड में इस वर्ष विधानसभा चुनाव होने हैं और विधानसभा के कार्यकाल के इस आखिरी सत्र में हर दल की नजर चुनाव पर है, जिसकी झलक मानसून सत्र में साफ तौर पर देखने को मिल रही है। जनता के मुद्दे पर विपक्ष जहां पूरी तरह हमलावर है, वहीं विधायकों के निलंबन के बाद मामला और गर्म हो गया है। अपने सहयोगी असीम और विकास के साथ मैं दिवाकर कुमार, दूरदर्शन समाचार, रांची।